हाँ तो दोस्तों, आज हम आपके लिए एक और न्यू वैकेंसी लेकर के हाजिर हैं, जो कि दोस्तों आपकी अप्रेंटिस से संबंधित है। ये जो वैकेंसी जारी की गई है, ये दोस्तों आपकी Brahmaputra cracker and polymer limited के तरफ से जारी की गई है, जिसको शॉर्ट फॉर्म में BCPL कहते हैं। यहाँ पर दोस्तों इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पे इस समय मैं मौजूद हूँ। इसी में जब थोड़ा सा हम नीचे आएंगे, करंट ओपनिंग यानी कि जहाँ पर वैकेंसी के पोर्टल पे जब आएंगे तो यहाँ पर दोस्तों आपको एक नीचे के तरफ लिंक मिल जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं जिसमें लिखा होगा engagement of apprentice under the apprentice act 1961। तो दोस्तों आप इसी पे क्लिक करेंगे। जब इस पर क्लिक करेंगे तो ये पीडीएफ जो है वो दोस्तों डाउनलोड हो जाएगी। डाउनलोड होने के बाद यहाँ पर अगर मैं बात करूँ कि कौन-कौन से स्टूडेंट यहाँ पर फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं, तो यहाँ पर दोस्तों ग्रेजुएशन वाले और डिप्लोमा वाले अप्लाई कर सकते हैं, यानी कि बीई बीटेक वाले और यहाँ पर आपके पॉलिटेक्निक वाले स्टूडेंट यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। पहले दोस्तों हम बात कर लेते हैं ग्रेजुएशन वालों के बारे में, यानी कि बीई और बीटेक वालों के बारे में। तो यहाँ पर दोस्तों सबसे पहले बीई और बीटेक वालों के लिए यहाँ पर 7 ट्रेडों में वैकेंसी जारी की गई है, जिसमें आपका मैकेनिकल है, केमिकल है, इलेक्ट्रिकल है, इंस्ट्रूमेंटेशन है, टेलीकॉम है, कंप्यूटर साइंस है और सिविल है। टोटल यहाँ पर दोस्तों आप वैकेंसी देख सकते हैं, वहाँ पर देख सकते हैं एक साल का कोर्स होता है, उसको बताने की मुझे ज़रूरत नहीं है। पेमेंट की बात करें दोस्तों तो यहाँ पर जो डिप्लोमा वाले हैं, सॉरी दोस्तों, यहाँ पर जो आपके बीई बीटेक वाले यानी कि ग्रेजुएट वाले हैं उनको यहाँ पर 9000 रुपये दिया जाएगा। उसके बाद दोस्तों अगर हम बात करें यहाँ पे डिप्लोमा वालों के लिए तो दूसरी वैकेंसी डिप्लोमा वालों के लिए आई हुई है, जो कि टोटल 4 ट्रेडों में आई हुई है। मैकेनिकल है, केमिकल है, इलेक्ट्रिकल है और मॉडर्न ऑफिसर की है। यहाँ पर दोस्तों आप टोटल वैकेंसी देख सकते हैं। एक साल का यहाँ पर कोर्स है। उसके बाद यहाँ पर आपका जो मंथली पेमेंट मिलने वाली है, यानी कि डिप्लोमा वालों को जो पेमेंट मिलेगी वो यहाँ पर 8000 रुपये मिलेगी। क्वालिफिकेशन वही दोस्तों जो हमेशा लगती है, यानी कि ग्रेजुएशन वालों के लिए बीई और बीटेक लगने वाला है और यहाँ पर डिप्लोमा वालों के लिए भी यहाँ पर जो है आपका पॉलिटेक्निक लगने वाला है। बात करें दोस्तों कौन-कौन से स्टूडेंट दोनों ही पोस्ट के लिए एलिजिबल हैं, तो यहाँ पर दोस्तों 2019, 2020 और 2021 के स्टूडेंट यहाँ पर दोस्तों क्वालिफाई हैं, यानी कि केवल 19, 20 और 21 के स्टूडेंट ही यहाँ पर फॉर्म भर सकते हैं। अगर 18 में आपने क्वालिफाई किया है यानी कि पास आउट हैं तो आप यहाँ पर फॉर्म अप्लाई नहीं कर सकते हैं। इसके साथ ही दोस्तों मैं यहाँ पर आपको बताता चलूँ कि यहाँ पर आपको नाट्स पोर्टल, पोर्टल तो दोस्तों आप जानते ही होंगे क्योंकि आप लोग काफ़ी समय से डिप्लोमा, डिप्लोमा और बीटेक करे हुए हैं, तो आपको N A T के बारे में पता ही होगा कि एन क्या होता है। तो दोस्तों इन्होंने कहा है कि एन जो नाट्स पोर्टल होता है इस पर आपका रजिस्ट्रेशन होना अनिवार्य है और रजिस्ट्रेशन बिना रजिस्ट्रेशन के आपको पता भी होगा कि आप इसमें अप्लाई नहीं कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर आपने नाट्स पोर्टल पे अप्लाई नहीं किया है तो फटाफट से अपनी प्रोफाइल को क्रिएट करके अपना अप्लाई कर दीजिए फॉर्म को, यदि आप फॉर्म भरना चाहती हैं। और अगर दोस्तों मैं यहाँ पर लास्ट डेट की बात करूँ तो यहाँ पर आपकी जो लास्ट डेट है वो आपकी 20 दिसंबर 2021 रात को 12 बजे तक रखी गई है। उसके बाद आप अप्लाई नहीं कर पाएंगे। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही था। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो लाइक कीजिए, चैनल सब्सक्राइब कीजिए। अब आपसे मिलेंगे हम अगले वीडियो में।